तो गरीबी में हम भी जिये हैं उस घर से हम भी निकले हैं जिस घर से परसाथ के दिन में छट से पानी चूता था तो हमको याद है रात रात भर पढ़ते रह जाते थे बहुत पिटाई भी किये नमस्कार फ्रेंड्स मैं आनंद की सौर स्वागत करता हूँ आपका दाटाईरोस यूट्यूब चैनल पे और फ्रेंड्स आपके लिए आज जो हम आपके लिए वीडियो लाएं उसका मुख देश हमरा यह है कि जैसे कि कहा जाता है कि अगर किसी भी बिल्डिंग का अगर नी कर खराब हो तो सव लोग ग्रसित होते हैं या सव लोग उनकी वज़ा से खराब होते हैं लेकिन सिच्छा विवस्था ऐसा चीज है जहां पर सिच्छा के अगर सही गाइडेंस बच्चों को नहीं करें तो पूरा देश उसके परती अभाराता कि क्योंकि बच्चे ही देश का भबिस हैं इस हम मिलने हैं वार्णर केमेस्टरी जहां पे हम आपको सर से मिलाएंगे और यहां पर जानेंगे वारेंगर बहुत कुछ जानेंगे पहलेस्त 2 और सुब्सीय आपने पर नमस्कार आपको भी सवर्णर केave आपका नाम कि चाहेंगे और लोग तो सर के नाम स देखिए वार्नर केमिस्ट्री रखने का रीजन क्या था सबसे पहले हम सोचे बहुत सारे नाम को मन्थन किये थे लेकिन हमको लगा कि वार्नर जो वार्नर केमिस्ट्री रखे हैं वार्नर नाम का एक साइंटिस्ट है अस्टिफ वार्नर जो कोडिनेशन कंपॉंड के फादर ह हाना तो सोचे क्यों ना साइंटिस्ट के नाम को आगे किया जा हाना लोग तो अपने पुर्वज के नाम पे अपने नाम पे कोशिंग का नाम रख लेते हैं हम थोड़ा सा सोचे कि साइंटिस्ट के नाम को ही रख करके थोड़ा आगे बढ़ा जाए जाए अपने साइंटिस् जबूद से मेरे पिताजी का सबसे बड़ा योगदान रहा परहाई में बचपन से अपने गार्जीयन तेपिटाते ही हैं पिटा जी के पिटाने के दर से मेहनत करते थे मेहनत का अज नतीजा हुआ कि आगे हमको पढने में खुब मन लगा और पढने में मन भी लगा तो हम हाई स्कुल टॉपर रह चुके हैं तेन्थ में हाई अस्कूल टॉपर भी रह चुके हैं मेरा 80% 81.7% 12 में भी रहा है कुछ लेकिन थोड़ा सा घर की स्थिति खराब हो गया था किसी कारण वस घर का कंडिशन खराब हो जाने के कारण हम 12 की पढ़ाई मन से नहीं कर पाये था फिर दुबारा पढ़े उसके बाद करते हैं ऐसा नहीं कि उसी यह टेंट में हम क्लास के लिए आपको पर 80% marks वी रहा है तो सर आप वह सारी चीज़ений अप पढ़ाई करते थे इससे पता चलता है पर सर आप से हम ये जानना चाहेंगे कि पढ़ाई तो बहुत लोग करते हैं आप मस्ती वेगरा के क्या करते थे आप अपने बच्पन का कोई स्टोरी से जैसे पढ़ाई करते होंगे तो कितने दिर पढ़ाई करते थे और उसमें आप खेल कुद कैसे करते थे बिल्कुल बिल्कुल गौं से हम बिलॉंग करते हैं और गौं में रहते थे जैसे गौउं के बच्चा सब क्रिकेट ये सब हम भी खेलते थे हाना रात रात भर जब एकजाम नजदी का आया था ना तो हमको याद है रात रात भर पढ़ते रह जाते थे एक अक महीना तक दिन में सोते थे ऐसा नहीं कि दिन में नहीं सोते दिन में 4-5 गंटा के नींद ले लेते थे लेकिन रात का जो पढ़ाई होता है ना disturbance कम होता है इसलिए रात भर पढ़ाई करते थे जादे तर मेरा routine रात ही करते थे और सर हम आप से यह जानना चाहेंगे कि आप जो कोचिंग खोले हैं आपका क्या बच्पन से कभी सोचे थे कि हमको पढ़ाना है बच्चों को या फिर यह आपके पास कैसे आया कि हमको कोचिंग कोलना है या पिर पढ़ाई कित में नहीं कि कोचिंग खोलना है जब हम偿 तो हम जहां ट्यूसन करते थे, वहां के टीचर मैथ तो हम बना लेते थे, हम दो क्लास करते थे, ट्यूसन करते थे, कोचिंग करते थे, ट्यूसन में हम मैथ आगे-ागे चलते थे, और कोचिंग में जाते थे, थोड़ा पीछे रहता था, तो है न, वहां जाने के बाद, ढूलते था कि जाये बोर्ड पर पर बढाईए एब बदाईए जाकर करके बनाईए सब को बताईए उससे धीरे-धीरे जो जब बॉर्ड का हीजिटेशन हा ना मेरा धीरे-धीरे तेंथे किलास में खतम हो गया था एक वहीं से हमको लगा था ना कि न पढ़ाया भी जा सकता है पर जैसा कि देखते हैं बच्चे भी बहुत मेहनत करते हैं पढ़ाया पढ़ाते हैं क्लास में जाके बच्चे भी खुद को याद करने के लिए होमवर्ग मनाते हैं सर लेकिन आपसे यह जाना चाहिए बच्चों को तो लोग देखते ही रहते हैं, ये तीचर," आप बच्चों को अपडेट करने लिए आप भी महनत करते हैं, या कितना करते हैं breakfast?" बिलकुल बिलकुल अगर हम चाहे तो एक घंटा का बैच डाता तो उसके लिए हम घर में दो घंटा परहाई करते हैं क्योंकि आपको पता है कि अगर सिच्छा खुद मेहनत करके आएंगे ना तो बच्चे के quality बला education देने के लिए teacher को तो मेहनत करना ही होगा है ना तो इसके लिए एक घंटा का बैच डाता है तो दो घंटा की परहाई खुद करते हैं different different book को study करते हैं उसके बाद खुद prepare हो करके हम आते हैं बिल्कुल और जनुरी भी एक हर बदलते जा रहा है और सर आपसे यह भी जानना चाहेंगे कि सर जो बहुत सारे बच्चे के लिए आपका क्या message जो बच्चे सर क्लास में कुछे जैसे किसी को doubt होता है तो पूछने से डरते हैं सर या फिर हलके question हो या लगता है कि सब को करते हो पूछने में तो आने वाला समय आपका भविस बरबाद हो जाए इसलिए बेही चेक टीचर से डरना नहीं है और हम क्लास में भी बच्चे के साथ friendly विहाइब करते हैं ताकि बच्चा डरे नहीं है जहां discipline रखना हुआ हम discipline भी रहते हैं लेकिन पूछने के समय कुछ सर्म आता है लेकिन उसको भी हम बूर कर देते हैं बहुत सारे बच्चा लोग होता है कि सोचता है कि अगर हम पूछेंगे तो हमको सब देखेगा बच्चा तो क्या सोचेगा है तो खेर यह सब बात नहीं हम बच्चा को motivate करते देखो अभी सर्म नहीं करो बाद में ज थोड़ा सा डर नहीं रहता था बहिचक हम क्लास में पुछते थे कोई डॉट रहता था हना जैसे एक टेंथ क्लास में चैप्टर हमको आज भी याद है एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन हना तो टीचर हमको बोले थे कि जाए इसको बनाइए हना तो हम गये उपर में लि अमित कुमार पहारी पर है ना तो कॉमेंट करके लेकिन खर हमको उस टेम सर्म नहीं आया था और हम उसके बाद भी क्लास में बताए थे और सर अभी कुछ दिनों में बोर्ड का भी एक्जाम होने वाला है तो सर आप बोर्ड वाल जो एक्जाम देने जा रहे हैं चात्रों कुछ मेंसेज देना चाहें तो क्या देना चाहेंगे सर्थ देखिए जो बोर्ड के एक्जाम देने चात्र जा रहे हैं उनको हम यही बोलेंगे कि बक्त के साथ आप बक्त से लरना सिखिए अगर बक्त से नहीं लड़ेगा तो बक्त आपके साथ लड़ेगा है ना अगर आ आने वाला 5-6 साल में 10-12 घंटे दूसरे के हां काम करने के लिए तयार रहिएगा तो हम यही बोलते हैं कि रूटीन बना करके आप परहाई किजिए अभी मौका अभी एक महिना में भी अच्छा किया जा सकता है अगर आप चाहेंगे रूटीन बना करके पढ़ेंगे तो परहाते हैं या फिर कम फिकरते हैं देखिए जो गरीब परिवार के बालवचे आते हैं गार्जियन अगर साथ में आते हैं गार्जियन कह देते हैं कि ना सर गरीब है यह तो फिरे में पढ़ा देते हैं तो पैसा बचाने के चकर में मौवाइल रखेगा 10,000 के आप बोले यही कहेंगे कि देखिए आपका गरीबी अगर पढ़ने के आपके अंदर जुनून है ना तो गरीबी माईने नहीं रखता है आप अगर आगे निकलना चाहते हैं तो कोई ऐसा इंसान जरूर आएगा जो आपको हाथ पकर के खिछ लेगा लेकिन आप मेहनत तो किजिए हाना आगे बढ़िए हाना कहा जाता है कि ना हो संघर्स ना हो तकलीफ हैं तो क्या मज़ा है जीने में तुफान भी टल जाएगी ज जब लक्ष होगा सीने में हाना कितनों भी मुसिबत रहेगा खुद अपने आप टल जाएगा कोई लोग ऐसा आएंगे जरूर जो हाथ पकर करके आगे कब देंगे तो गरीबी माइने नहीं रखता है हाना आप मेहनत करते रहें गरीबी खुद टल जाएगा बिलकुल सर त यह भी जानना चाहिंगे एक सर अप सो यह सारी बहुत सारी बाते होगे शाल आप से जानना चाहिए सब को पुछ इंट्रेश्टिंग हिसार इप टो वस्षी और करना घूर बच्मंद सर को एक कहानी होगा आप बटाना चाहिए हा बच्पन में तो पहला ड़ीन लेकिन गार्जियन का इतना डर रहता था अपने पिताजी से बहुत यादा मार खाते थे अधोित के पिटाजी के बज़ेते पिटाजी से थोड़ा सा अपने जीवन में डिसिप्लीन करते रहते से ऐसा कोई तो कहानी नहीं है बिसेस की है। जिस घर से परसाथ के दिन में च्छत से पानी चूता था। उसके बाद अगर पैरेंट्स को अगर अपने बच्चों को कैसे क्या रखना चाहिए, कैसे गाइड करना चाहिए। देखिए, पैरेंट्स को यही हम इनफरमेशन देना चाहते हैं, कि बच्चे लोग जो होते हैं, बच्पना जो होता है, ना सराथी होते हैं। थोड़ा सा पैरेंट्स को भी जिम्यदारी बनता है, कि अगर हम बच्चे को बिहार सरी भेजे हैं, या कहीं भी बड़े सार में भेजे हैं, तो टाइम टू टाइम जा करके देखें। हाना, एकदम कॉल करके दिन भर क्लास किया, तो साम में पूछें, कि आज क्या पढ़ाई हुआ, गार्जियन का ये होना चाहिए, कम से कम इतना जिम्यदारी होना चाहिए, क्योंकि बच्चा लोग क्या होता है, कि बच्चपन में तो सरार्ती होता ही है, लेकिन क्लास जाते समयना कभी class नहीं गया कहीं और move कर गया, कहीं home ने निकल गया कहीं दोस्तों के साथ खेलने निकल गया अक्सर ये सब घटना होते रहता है तो यही guardian से कहेंगे कि अपने बच्चे को प्रती proper ध्यान रखिए हमेशा information लेते रहिए teacher से आकर के मिलिए कि मेरा बच्चा class आता है या नहीं आता है तभी आपका बच्चा में विकास हो सकता है और आपका बच्चा भविस में आगे बढ़ सकता है क्योंकि कहा जाता है कि सिच्छा वह सेरनी का दुद है जो जितना पिएगा उतना दहरेगा और सर आपस यह जानना चाहेंगे सर कि जैसे कि अभी आपके पास जो चातर आते हैं बैसिकली 11 12 के चातर ही आते हैं तो सर उन चातरों में अभी तो सर उनका ऐसा एज आता है कि उनमें हर्मोनल चेंजिस बहुत होते हैं एक दूसरे एक लड़के और लड़किया मेरे बैसिक ग्रूप से यह एक दूसरे परती अट्रेक्ट जादा होते हैं या फिर इनके चेकर में या वो अपने मंजिल को भटक जाते हैं तो अगर सर उनको अगर कुछ बोलना रहे सर क्योंकि ये आज के यूबा पिड़ी में बहुत ज़्यादा ही देखा जा रहा है देखिए यूबा पिड़ी में तो देखा जा रहा है लेकिन हम यही बोलेंगे उस बच्चे से कि देखिए बाबू ये एज आपका चला नहीं जाएगा हम ये नहीं कर रहें कि प्यार करना कोई गलत चीज है है ना ये गलत नहीं है लेकिन हां आप जिस एज में हो ना पहले आप अपने आप को बना लिजी उस लाइक है ना अगर आप उस लाइक बन जाते हो कहीं अच्छे जगह पे सेटिल हो जाते हो उसके बाद आप ये सब करो ना कोई नहीं रोकेगा आपको एक कहाबत भी है कि जो हुस्न की लिवासों में लिपट कर रह गए वो गली मुहले में सिमट कर रह गए जो इस एज में अगर ये सब चीज में फंस जाते हैं बस गली मुहले तक ही रह जाते है लेकिन जो बच्चा इससे उठ करके उपर आगे आ करके मेहनत करते हैं वो बहुत आगे तक जाते हैं कि आप कहीं भी जाते हैं पढ़ने किसी भी क्लास में जाते हैं बाबू सबसे पहले आपके N.C.E.R.T. बुक होनी चाहिए सारे टीचर अच्छा पढ़ाते हैं कोई खराब नहीं पढ़ाते हैं बस कौन टीचर अच्छा कॉंसेप्ट दे रहे हैं कौन अच्छा बुक फॉलो कर रहे हैं अगर आप N.C.E.R.T. अच्छा से पढ़ लेते हैं लाइन वाइ लाइन ना तो मज़ा आ जाता है एक्जाम आप अच्छा से क्रेक कर पाओगे उसके बाद आगी का भी कंपटिशन जो होगा न उस सरल हो जाएगा क्योंकि अभी आप लोग को पता होगा जितना भी सरकारी जौब है न सब जितना भी कोस्चन पुछा जा रहा है सब N.C.E.R.T. बेस्ट कोस्चन है अगर बच्चा का बेस सही रहेगा न तो आगे दिक्कत नहीं होगा आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ें फिजिक्स पढ़ें केमेस्ट्री पढ़ें या बायो पढ़ें N.C.E.R.T. बुक से जरूर मिलाएं यही हम बच्चा को सजेस्ट करेंगे नहीं तो बच्चा लोग किताब नहीं लेता है धोखा खा जाता है माल लीजिए कुछ टीचर जो हैं सलेबस नहीं पुरा किये यह तो बच्चा कैसे पता करेगा हम कहा देंगे कि हम सलेबस पुरा कर दिये खतम कर दिये, आपके पास बुक नहीं रहेगा, तो आप कैसे पता किजिएगा, किस लेवस हुआ, खाली बोलने पर कि हाँ सर होगी, आम बोल दिये कि होगी आपूरा, तो होगी आस लेवस पूरा, ऐसा नहीं होता, बच्चा लोग में ये चीज कमी देखने को मिलता, बुक नहीं मिलाते हैं बच्चा, बुक मिलाईए ताकि दिक्कत नहीं हो आपके भविस के साथ, अरे हम, हमारे जैसे टीचर आपसे पैसा तो लहीं लेंगे ना, आपको पता है ना, कि कितना संगहर से आपके माता और पिता पैसा देते हैं, सोचिए दिन भे, अगर आपके पिता देते हैं पढ़ने के लिए, कहीं ने कहीं हो, खुन पसीना का पैसा होता है, हना, तो यहीं कहेंगे, कि आप अपने माता पिता के पैसे को बेर्थ होने ना दे, हना, आप बुक जरूर मिलाएं क्लास में, नहीं मिलता हना, बेहिचक आप क्लास छोड़ दे, टीचर से कोई दोस्ती नहीं, हना, यहीं हम बच्चे को information देना चाहेंगे, और बाकी तो पढ़ाने वाले सभी लोग पढ़ा ही रहें, हना, सबका अपना अपना तरीका है, सबका अपना अपना लेंग्वेज है पढ़ाने का, जो टीचर से आपको अच्छा लगे, उसी टीचर से पढ़ से सवाल पूछिए, या फिर कलास में सवाल पूछिए, सब में जैसा बोला है, और भी बहुत सारी चीजी हम जानेंगे, सर के बारें, और कभी फिर कभी मुल लखाते होगी, अभी सर के बास भी कुछ कही निकलना है, और बस आज का वीडियो यहीं खतम करते हैं, मिलते हैं नेक्स्टूडियो में, तब तक के लिए जैहिन